बड़ी खबर जानिए मुंबई से आ रहे हैं मुंबई मारवे बीच पर पांच लड़के समुद्र में डूब गए हैं दो लड़कों का रेस्क्यू किया गया है तीन अभी भी लापता है समंदर में लड़कों की तलाश में सार्च ओपरेशन चल रहा है मनारवे बीच पर नहाने गए थे यह पांचों बच्चे बड़ी खबर हम आप को बता रहे हैं मुंबई से मुंबई में बीच है मारवे बीच वहाँ पर पांच बच्चे ढूब गए जिन में से तीन बच्चे अभी भी लापता हैं दो बच्चों का rescue कर लिया गया है पांच लड़के नहाने जाते हैं डूब जाते हैं तीन लापता है rescue चल रहा है माथ पीज़े और दो लड़कों का rescue चल रहा है और तीन अभी भी लापता है पांच लड़के गए थे फोन पर हमारे साथ रौनक जुड़ रहे हैं जादा जानकारी के लिए रौनक बच्चे नहाने कब गए थे क्या उन्हें रोका नहीं गया था जी दीखें मुख्य तोर पर जो अभी फिलाल जानकारी मिल रहे हैं तहरते तहरते खोड़ा अंदर चलेगा और उस वक्त जो बताया जा रहा है कि हाई टाइड का वक्त था और ऐसे वक्त में ये लोग वहाँ पर डूब गए फिलाहल रेस्क्यू करकर जो वहाँ पर लाइफगार्ड थे मुंबई महानगर पालिका के अधिकारी भी मौके पर पहुचे हुए लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि लगातार इस तरह की घचनाए जो हो सामने निकल करा रही है और मौन्सून के वक्त तो तकी इलाकों में जाने के लिए जो है वो रोप होती और ऐसे वक्त में ये बच्चे वहाँ पर कैसे पॉच गए ये अधिक बड़ा सवाल है प्रसाशन पर कही न कहीं सवाल हुचता दिख रहा है आपकर बिलकुल रौनक शुक्रिया जानकारी के लिए हाई टाइट के वक्त ये पांचों बच्चे पहुंचे थे जिनमें दो को रेस्क्यू के अग्यादी में करा शाभी जारी है मुंबाई से बड़ी खबर है पत्रकारता कोई emotion नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार थोपना है पत्रकारता क्या है? पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तथे बताना पत्रकारता अज जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात 9 बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सत्रह जुलाई से सोबबार से शुक्वार रात 9 बजे सिर्फ एबीपी नियूज पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे